संतोषी माँ की महिमा। संतोषी माता को संतुष्टि की देवी कहा गया है। संतोषी माता भगवान शंकर तथा देवी पार्वती की पौत्री है। वह भगवान गणेश की पुत्री है। बहुत बार यह पूछा जाता है कि क्या संतोषी माता दुर्गा का रूप है? जी हाँ, संतोषी माता को देवी दुर्गा का सबसे शांत, कोमल, शुद्ध और दयालु रूप माना गया है। वह कमल पर विराजमान है, जो दर्शाता है कि स्वार्थ, अशिष्टता और भ्रष्टाचार से भरी इस दुनिया में भी संतुष्टि की देवी अभी भी अपने भक्त के दिलों में मौजूद है। वह दूध से भरे समुद्र में खिले हुए कमल पर निवास करती है, जो उसकी पवित्रता का प्रतीक है कि जहां हृदय और समर्पण की पवित्रता है, वहां हमारी संतुष्टि की माँ होगी। संतोषी माता अपने सभी भक्तों के सभी दुखों, समस्याओं का नाश करती है और उन्हें समृद्धि और खुशी का आशीर्वाद देती है। जो भक्त संतोषी माता की पूजा करते रहें तो वह हमें पूर्ण सुख के मार्ग पर ले जाएगी। एक माँ के रूप में वह जानती है कि उसके बच्चों के लिए सबसे अच्छा क्या है। संतोषी माता की आरती करने से करियर और व्यापार में सफलता और समृद्धि देखने को मिलती है। संतोषी माता चालीसा का पाठ करने से सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है। इससे जातक को माता की असीम कृपा, धनबल और ज्ञान विवेक की प्राप्ति होती है। माँ संतोषी न केवल पवित्रता और शांति प्रदान करती है, वह अपने सभी भक्तों को बुरी शक्तियों से बचाती है। इनका दिवस शुक्रवार माना गया है। इन्हें खीर तथा गुड़ चने का प्रसाद चढ़ाया जाता है। संतोषी माता मान्यताओं के अनुसार वह एक चार हाथ वाली देवी है, जिसके केवल दो हाथ अपने भक्तों को दिखाई देते हैं और अन्य दो तलवार और त्रिशूल जैसे हथियार केवल सत्य और अच्छाई के मार्ग में बाधा के रूप में खेलने वालों के लिए हैं। बाएं सामने के हाथ में एक छोटी प्लेट के रूप में चित्रित किया गया है। उनका दाहिना हाथ वरद मुद्रा में है। उसने फूलों की माला के साथ कुछ सोने के गहने और एक सुनहरा मुकुट पहना हुआ है। वह पद्मासन में लाल साड़ी पहनकर बैठी है। संतोषी माँ सबसे सुंदर और सभी को प्रेम करने वाली देवी है, जो अपने अनुयायियों को आशीर्वाद देने के लिए हमेशा तैयार रहती है और उनकी प्रतिमा को देखकर सभी भक्त अपनी समस्याओं को भूल जाते हैं और ऐसा महसूस करते हैं कि वे उनकी सुंदरता और शांति में खो गए हैं।
वहीं देवी स्वयं इस दुनिया में सद्गुण और तृप्ति के अस्तित्व को इंगित करती हैं। संतोषी शब्द का अर्थ है संतुष्ट या खुश और माता का अर्थ है माँ। इसलिए संतोषी माता का अर्थ है खुशी की माँ या देवी। जब कोई मनुष्य खुशी तथा संतुष्टि के साथ अपना जीवन व्यतीत करता है तो जीवन में खुशहाली आती है। संतोषी माता के जन्म का वर्णन करने वाली कोई प्रामाणिक कहानी नहीं है, फिर भी एक कहानी का वर्णन मिलता है। रक्षाबंधन के दिन भगवान गणेश की बहन मनसा ने उनकी कलाई पर राखी बांधी और उन्होंने उन्हें उपहार दिए। यह देख उसके पुत्रों ने उससे कहा कि वे भी उसके जैसी बहन चाहते हैं, क्योंकि वे भी इसी प्रकार पर्व मनाना चाहते थे। भगवान गणेश शुरू में अनिच्छुक थे, लेकिन उनकी पत्नी और ऋषि नारद ने उन्हें मना लिया और उन्होंने अपनी तीन पत्नियों देवी बुद्धि, रिद्धि और सिद्धि से निकलने वाली तीन प्रकाश लपटों की मदद से अपनी दिव्य इच्छा के माध्यम से एक सुंदर छोटी लड़की बनाई। जब हर कोई कन्या के आगमन पर बहुत खुश एवं आनंदित था, ऋषि नारद ने घोषणा की कि भगवान गणेश की यह बेटी, जो उनके मन से गर्भित है, यह हर स्थान पर आनंद लाएगी और लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करेगी, और इसलिए उन्हें संतोषी माता के रूप में जाना जाएगा, जो एक दिव्य माँ होगी, जो संतुष्टि एवं खुशी का एक अवतार होगी। संतोषी माता की देश के सभी हिस्सों के लोगों द्वारा भक्ति के साथ पूजा की जाती है। महिलाएं अतिरिक्त उत्साह के साथ देवी की पूजा करती हैं, जबकि उनमें से कई व्रत भी रखती हैं। महिलाएं उनके सम्मान में लगातार सोलह शुक्रवार तक इस अनुष्ठान का पालन करती हैं। व्रत के दिन महिलाएं जल्दी उठती हैं तथा स्नान करती हैं, नियत स्थान पर संतोषी माता का चित्र स्थापित करती हैं, उन्हें फूलों से सजाती हैं, सामने कलश स्थापित करती हैं और गुड़, कच्ची चीनी, केला आदि के साथ चना जैसे प्रसाद चढ़ाती है। तब माता की स्तुति में श्लोकों का पाठ करती है, गीत गाती है और आरती करती है। व्रत करने वाले पूरे दिन उपवास करते हैं और रात के खाने के समय केवल एक बार भोजन करते हैं। खट्टी और कड़वी वस्तुओं से सख्ती से बचा जाता है, क्योंकि ये शुभ दिन पर सुखद अनुभूति में बाधा डाल सकते हैं। एक विवाहित महिला और एक ब्राह्मण को भी भोजन प्रदान किया जाता है और इस अवसर पर विवाहित महिलाओं को दूध, चीनी, हल्दी, कुमकुम और भुने हुए चना उपहार में दिए जाते हैं।
ऐसा माना जाता है कि सोलह शुक्रवार तक बिना रुके इस व्रत का पालन करने से देवी प्रसन्न होती है और वह उनकी सभी कठिनाइयों और दुखों को दूर कर देती है, उनकी ईमानदार इच्छाओं को पूरा करती है और उन्हें धन, शांति और आनंद का आशीर्वाद देती है। ये पूजा भक्तों की नकारात्मक भावनाओं को भी दूर करेगी और उन्हें प्रेम और करुणा जैसे गुणों से भर देगी। भक्त उद्यापन नामक एक समापन समारोह का भी आयोजन करते हैं, जब देवी की पूजा की जाती है और आठ लड़कों को दावत दी जाती है। पूरे देश में संतोषी माता को समर्पित प्रसिद्ध मंदिर हैं, जिन पर लोग बड़ी संख्या में दर्शन कर पूजा अर्चना करते हैं। संतोषी माता मंदिर, लाल सागर, जोधपुर सर्वाधिक महिमामयी माना जाता है। भक्तों का विश्वास है कि जोधपुर में स्थित इस मंदिर में माता साक्षात निवास करती है। मंदिर की वास्तुकला कुछ ऐसी है कि गर्भगृह की चट्टानें शेषनाग के आकार की नजर आती है। दिल्ली के हरिनगर में स्थित संतोषी माता का मंदिर सौ साल से भी पुराना बताया जाता है। मंदिर में विराजित माता की अष्टधातु की मूर्ति के समक्ष अखंड ज्योत जलती है। हमेशा हमें उनके चरणों में अपने प्रयासों तथा उपासना को समर्पित करते रहना चाहिए, जिससे वह हमेशा हमें पूर्ण सांत्वना के मार्ग पर ले जाएं, क्योंकि हमारी माँ होने के नाते वह जानती है कि हमारे लिए सबसे अच्छा क्या है। संतोषी माता की महिमा अपरंपार है। संतोषी माता सभी को सुख, शांति एवं समृद्धि प्रदान करे, ऐसी हमारी कामना है। बी एन टी की खास पेशकश।